हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और mp Board के जितने बच्चे हैं भैया, 2 मार्च को हिंदी का एग्जाम है, सभी लोग प्रॉपर रूप से तैयारी कर रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है, भाव पल्लवन कीजिए। भाव पल्लवन का मतलब क्या होता है, मैं आपको बता दूं कि कोई भी आपके पास एक वाक्य दे रखा है, उसका भाव क्या है, उसका विस्तृत वर्णन है ना। सबसे पहले मैं आपसे कहूं कि भाव पल्लवन कितना लिखना है, तो आपको अपने आंसर शीट में लगभग लगभग 6 लाइन लिखना है। जैसे बच्चों मैं यदि यहां से लिखना शुरू करता हूं, पहले तो आप इसको जैसे आंखों में स्वर्ग लेकिन पांव पृथ्वी पर टिके हो, इसको आप लिखेंगे तो पहले इसका तो यहां से हो जाएगा, इसके बाद भाव पल्लवन यहां से लिखना शुरू करोगे तो आपका ये लाइन छोड़ दो, फिर आपका ये 1 2, ठीक है, 3 4 5 और 6, मतलब आपको यहां तक लिखना है। सिस्टमेटिक मैं आपको बता रहा हूं कि भाव पल्लवन कैसे लिखना है। अब देखिए मैं एक आध दो एग्जाम्पल के सहारे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। जैसे जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, अब इसको आप किस रूप में लिखोगे? सबसे पहले तो आप लोग लिखोगे भाव पल्लवन, उत्तर में लिखोगे ना, प्रश्न क्रमांक 5 का उत्तर, 8 का उत्तर, जिसमें भी आ जाएगा। जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, इसे लिखोगे। इसके बाद आप डिटेल करोगे, पहले इसका भाव समझो। जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, जननी मतलब मां, और मां हम एक प्रकार से अपने मां को भी बोलते हैं और पृथ्वी मां को। यहां पर जन्मभूमि और जननी, जननी मतलब जो जन्म दे रही है, ठीक है, और जन्मभूमि जहां पर हम रहते हैं, वो स्वर्ग से भी महान है। स्वर्ग मतलब जैसे जब कोई मर जाता है उसे बोलते हैं ना स्वर्ग में चला गया, स्वर्ग में लोग कहते हैं नर्क होता है। उससे बेहतर तो यही है कि हम जहां पर जन्म लेकर के जीवन अपना काट रहे हैं, यहां पर धूप छांव है ना, सभी प्रकार के संकट से चलकर हम नया इंसान बनकर यहां पर जी रहे हैं, तो भैया ये स्वर्ग से भी महान है। अब ये हम भाव समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाव क्या कह रहा है कि जननी यानी मां जिन्होंने हमें पैदा किया, जन्मभूमि, जन्मभूमि मतलब जहां पर हमने पैदा हुआ, ठीक है। अब ये जो दोनों हैं स्वर्ग से महान है, इसके बारे में आपको वर्णन करना है। क्योंकि आपको अपने भाषा में लिखना है, ना तो गाइड का प्रयोग करना है, ना तो परीक्षा बोध, ना तो परीक्षा अध्ययन। सबसे पहले आप लोग बताओगे कि जिन्होंने हमें अत्यंत कष्ट सह करके जन्म दिया, उनका हम सदैव ऋणी रहेंगे। जन्मभूमि, जन्म के बाद जिस मां के गोद में हम खेल रहे हैं, जिस मां के गोद में हम खा पी रहे हैं, वो हमें हमेशा हमेशा के लिए स्वर्ग से बढ़कर है। क्योंकि मां और जन्मभूमि में हम इतना उप-, मां और जन्मभूमि हमारे जीवन के लिए इतना उपकार किया है, इतना उपकार किया है कि हम कितना भी कुछ कर दें लेकिन उनके लिए सदैव ऋणी रहेंगे। जैसे आप लोग यदि पढ़े होंगे तो गुरु गोविंद सिंह, सॉरी, गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था कि यदि मुझसे कोई बोले कि प्रेम के बदले स्वर्ग दिया जाए तो भैया मैं लेने से इंकार कर दूंगा।
क्यों? क्योंकि भाई ये जो प्रेम है इसी जन्मभूमि में मिल सकता है, हमारे माँ से मिल सकता है, ना कि स्वर्ग में। स्वर्ग में बल्कि नरक के समान होता है। मदिरा से डूबने वाले लोग होते हैं वहां, वैभव उल्लास है ना, स्वर्ग में यही चीज होता है। जबकि प्रेम में व्यक्ति धूप छांव सभी प्रकार से मार्ग में चलकर एक नया इंसान बनता है। इसलिए माँ का ममत्व, जो ममता है, वो अविस्मरणीय रहेगा। वो हम अपने जीवन में माँ के लिए विशेष स्थान रखेंगे, इनके लिए सदैव ऋणी रहेंगे। जन्मभूमि जिसके गोद में हम खेल रहे हैं उससे बढ़कर किसी भी प्रकार के स्वर्ग की आवश्यकता नहीं होगी। जन्मभूमि की जो हमें ये शीतल छाया है, इसके गोद में जो पल रहे हैं, इसके हम सहारे से जो बढ़ रहे हैं, वो कर्म भूमि कर्मवीर बनना स्वर्ग से भी महान है, है ना। मतलब ये जो हम कर्म, हम एक प्रकार से बच्चों हमारे लिए माँ और जन्म जन्मभूमि द्वारा किया जाता है, वो किसी स्वर्ग से भी कम नहीं है। इसलिए भैया जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से महान है। ये अपने भाषा में लिखना है, छह लाइन ऐसे जितना मैं बोल दिया लिख दोगे। दूर के ढोल सुहावने होते हैं, अब दे दिया ना, फिर आपको लिखोगे दूर के ढोल सुहावने लगते हैं। जैसे मान लीजिए आप अभी तक आगरा नहीं देखे हैं, बात की बात समझो, तो आपको लगेगा कि आगरा का ताजमहल इतना सुंदर होगा, इतना बेहतर होगा। जैसे किसी किले की नाम यदि आप लोग आ, सुन लें कि ये किला बहुत बेहतर है, अब जाओगे भैया किला तो किला है, घर ही है, बड़ा सा विस्तृत रूप है। जाने के बाद कहोगे अरे यार ये तो नॉर्मल था, सब कुछ ऐसे ही है, ठीक है। किसी भी बारात में नहीं गए, किसी ने बोला यार वहां खाना स्वादिष्ट था, दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, अपना खाना लगे कि हाँ यार वहां का खाना बेहतर था, हमारे घर का खाना सही नहीं था, काश हम गए होते। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। तो इसे बोला जाता है कि दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, ठीक है। अब इसको आप डिटेल करोगे तो आप सबसे पहले तो बताओ कि दूर की साधारण वस्तुएं भी अच्छी लगती है, दूर की किसी भी प्रकार की वस्तुएं जिसके बारे में हम गहनता से नहीं जानते हैं वो हमें अच्छा लगता है, चाहे वो किसी भी प्रकार से हो, ठीक है। सुंदर दिखे या ना दिखे, दूर की यदि वस्तु है जिसके बारे में हम अल्प ज्ञान रखते हैं वो हमें सुंदर दिखाई देता है, जबकि जो हमें पास में वस्तु रखी है उसके बारे में संपूर्ण चीजें, उसकी कमियां, अच्छाइयां, बुराइयां सब कुछ मालूम होता है। इसलिए पास की चीजों को हम उतना ना तो महत्व देते हैं ना तो हमें अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि यदि दूर की वस्तु है, दूर की कोई व्यक्ति है, उसके बारे में जब हम संपूर्ण जानकारी नहीं रखते हैं तब तक वो हमें उतना ही प्यारा लगता है जितना कि कुछ नया चीज जानकार हो, है ना। लेकिन जो पास की वस्तु ये होती है उसमें हम भली भांति से परिचित हो जाते हैं, फलस्वरूप वो हमें बेहतर रूप से उतने अच्छे नहीं लगते। इसलिए कहा गया है दूर की, दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, यानी दूर ढोल बज रहा है तो ऐसा लग रहा है कि अच्छा नाच हो रही है, हम वहां जाएंगे तो नाचेंगे, लेकिन वहीं पे घर पे बजने लग जाए तो इम्पॉसिबल हो जाएगा, आप नहीं नाच पाओगे। समझ आए? स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। जन्मसिद्ध अधिकार मतलब जब हमने जन्म लिया तब से ही हम स्वतंत्र हैं। मनुष्य का जन्म एवं मृत्यु स्वतंत्र है। जन्म लेने से ना तो कोई रोक सकता है, ना तो मृत्यु से भी कोई रोक सकता है। यदि किसी व्यक्ति के मृत्यु हो रही है तो किसी के अधिकार नहीं है कि उसको हम रोक सके, और किसी व्यक्ति का यदि जन्म हो रहा है तो किसी व्यक्ति का इतना औकात ही नहीं है कि उसे रोक सके। वो स्वतंत्रता के दायरे में रहते हुए स्वतंत्रता का प्रयोग कर सकता है।
ठीक है, क्योंकि यह स्वतंत्रता उसे जन्म से ही प्राप्त होता है। इतना आप दो चार लाइन समझ लो। जरा और मृत्यु दोनों ही जगत के प्रमाणित सत्य हैं। मतलब जरा मतलब जन्म लेना, यह भी सत्य है कि यदि किसी व्यक्ति ने भाई जन्म लिया है तो उसका मरण भी होगा, यह भी सत्य है। जन्म हो रहा है तो आप नहीं रोक सकते, स्वतंत्र हैं। और यदि वो मर भी रहा है तो भी आप नहीं रोक सकते, ये भी वो स्वतंत्र है। जरा और मृत्यु बोला गया है, दोनों प्रमाणित सत्य हैं, इसे झुटलाया नहीं जा सकता है। लेखक ने कहा कि हमारे समाज में कुछ लोग विशेष रूप से चिपके हुए रहना चाहते हैं, है ना, किसी विशेष में, किसी घटना में अपना अधिकार समझते हैं, जबकि वह स्वतः ही समाप्त हो जाने वाला चीज है। संसार में आप एक दिन वृद्धा, वृद्धा, वृद्धावस्था में हो जाओगे, फिर मृत्यु भी हो जाएगी। इन सब चीजें, घटनाएं स्वाभाविक है। शास्त्र में भी सिद्ध हुआ है कि भाई ये सच्चाई है कि किसी व्यक्ति का यदि जन्म हुआ है तो वो व्यक्ति निश्चित रूप से मरेगा। जैसे पेड़ पौधों में भी यदि आप देखो तो पेड़ पौधे में पत्ते आते हैं, फूल लगते हैं, फल भी लगता है, लेकिन एक निश्चित समय पश्चात पत्ते भी झड़ जाते हैं, फूल भी झड़ जाता है और फल भी टूट जाता है। इसी प्रकार से जो मनुष्य का जन्म और मृत्यु ये निश्चित है, इसे किसी प्रकार की सत्य की आवश्यकता नहीं है। ये जो मैं सब बोल रहा हूं वही चीज तो लिखना है। आंखों में स्वर्ग लेकिन पांव पृथ्वी पर टिके हैं। आंखों में स्वर्ग है मतलब मन में आपके लालसा है, कल्पनाशील है, आपकी मन पतंग के समान उड़ रहा है। आप कल्पना कर रहे हैं कि स्वर्ग में बिल्कुल सौंदर्य, ऐसो आराम, भोग विलास से लिप्त, पापियों का घर स्वर्ग। कल्पनाशील प्राणी है, वह सोच तो रहा है, आंखों में स्वर्ग के सपने देखता है, पतंग उड़ने जैसा है, कल्पना का साकार नहीं करना चाहता है, वह सुखी और सफल जीवन नहीं पाता। वास्तविक रूप से परिश्रमी, ईमानदार और सादगी का जीवन जीने वाला व्यक्ति उसके पैर धरती पर टिके हों, वही आंखों में स्वर्ग को साकार कर सकता है। कहने का मतलब जो केवल आंखों में स्वर्ग के सपने देखता है, ठीक है, केवल सपने देखता है और उसको साकार करने के लिए मेहनत नहीं करना चाहता है, इसीलिए तो वो सुखी और सफल नहीं हो पाता है। वास्तविक रूप से जो ईमानदारी होता, ईमानदार होता है, परिश्रमी होता है, सादगी से जीवन जीने वाला व्यक्ति होता है, जिसके पैर धरती पर टिके होते हैं, वही वास्तविक रूप से क्या होता है, आंखों में स्वर्ग को साकार कर पाता है। आंखों में स्वर्ग लेकिन पांव, लेकिन पांव पृथ्वी पर टिके हो। मतलब आंखों में जो आपकी कल्पनाएं हैं, जो आप सोच रखे हैं, जो आपके मन में स्वर्ग की सपने सज रहे हैं, वो तभी सफल हो सकते हैं जब आप ईमानदार होंगे, परिश्रमी होंगे, है ना। किसी भी कार्य के प्रति आपके पास परिबद्धता होगी, जब आप उसको अच्छे तरीके से करेंगे और आपके पैर धरती पर टिके होंगे, तभी आंख में जो स्वर्ग के सपने हैं वो साकार हो सकते हैं। इसी तरीके से कोई भी टॉपिक आ जाए बच्चों, आपको उसके बारे में हिंदी से लेकर के थोड़ा बहुत, जैसे मैंने इसको आपको पांच समझाया, ठीक है, अब पांच में आप यदि कोई एक ही लिखना रहेगा ना, उसको थोड़ा थोड़ा इधर उधर का शब्द यूज करके आप उसे भाव पल्लवित कर दो। और कई सारे क्वेश्चन है, अमीरों की तुलना में गरीब अधिक सुखद है, क्यों? क्योंकि अमीरों की तुलना में क्यों? क्योंकि अमीरों का संबंध सुख से है, लेकिन गरीब का संबंध दुख से है, ऐसा कोई कहे तो गलत है। क्यों? क्योंकि भाई जो अमीर है वो उतने ही ज्यादा पैसों के लिए परेशान है, उतने ही ज्यादा सफल व्यक्ति बनने के लिए परेशान है, लेकिन जो गरीब है उसके अंदर एक क्या है? साहस है। साहस का मतलब है उसके अंदर संतोष करने की एक शक्ति है कि हमारे पास इतना चीज है, इससे हम इतना अर्जित कर सकते हैं, ठीक है। और साथ में उनको दूसरे से किसी प्रकार से ईर्ष्या नहीं होती, वो अपने जितना भी उनके पास होता है उतना से वो खुश रहते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग भाव पल्लवन सीख लो और जो भी रहेगा टॉपिक आ जाएगा, यदि आता है पेपर में, वैसे तो मैक्सिमम चांस नहीं बनते हैं, और अभी 2020 में, 2018 में, 2019 में, 2018, 16 में, 13 में, 2011 में, इनमें सब में पूछा गया था, लेकिन हो सकता है भाई इस साल ना आए, जरूरी नहीं कि आई जाए। तो आप लोग बिल्कुल तैयार करते चलें बच्चों, और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।